दोस्तों, ये देख सकते हैं जहाँ पर टेस्टिंग लिखा हुआ है, इस बंदे का अभी मुझे जो WhatsApp dp है नज़र आ रहा है, ठीक है। अब मैं जैसे इस वाले फोन में यहाँ पर मैं हाइड बटन के ऊपर क्लिक करके ओके करूंगा तो यहाँ पर इसके फोन से जो डीपी है यहाँ पर आप देख सकते हैं गायब हो चुका है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर हम हिडन कॉन्टैक्ट में जाते हैं, यहाँ पर मैं इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर मैं ओके करता हूँ तो ये जो दोस्तों डीपी है यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ओके करते हैं तो ये जो डीपी है यहाँ पर वापस आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने WhatsApp पे जिसको अपना WhatsApp dp दिखाना चाहते हैं सिर्फ उसी नंबर के ऊपर यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, और जिसके WhatsApp से आप अपने WhatsApp के डीपी को गायब करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर उसे हाइड कर दीजिए और उसके फोन से आपका जो WhatsApp dp है वो गायब हो जाएगा। यानी इस ट्रिक का इस्तेमाल करके आप जिसके भी WhatsApp में आप अपना WhatsApp dp दिखवाना चाहेंगे सिर्फ उसी के WhatsApp में आपका जो WhatsApp dp है वो नजर आएगा, बाकी सभी से आपका जो WhatsApp dp है गायब हो जाएगा। तो काफी कमाल की ट्रिक होने वाली है। तो इस ट्रिक को अगर आप सीखना चाहते हैं तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं इसके लिए आप सभी को WhatsApp में क्या ट्रिक करनी है। दोस्तों ये जो WhatsApp की डीपी वाली ट्रिक है, इस ट्रिक के बाद बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी को सबसे पहले वीडियो को लाइक करना है। इसके बाद अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लेना है। बगल में आप सभी को घंटे के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इस वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है, तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है डीपी ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको डीपी ट्रिक लिख देना है और ये लिख के आपको सिंपली सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये कौन सी WhatsApp की ट्रिक है और किस तरीके से इस ट्रिक को आप भी अपने WhatsApp में कर सकते हैं। दोस्तों ये जो WhatsApp की ट्रिक है, इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी को दो सेटिंग करनी है, ठीक है। अब ये दोनों सेटिंग कौन सी है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप सभी को अपने फोन में ये वाली ऐप को डाउनलोड कर लेना है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब इस एप्लीकेशन में आप सभी को क्या सेटिंग करनी है, उससे पहले आप सभी को अपने WhatsApp में चले जाना है और WhatsApp में जाने के बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको अकाउंट में चले जाना है, फिर आपको प्राइवेसी में जाना है, ठीक है। और प्राइवेसी में जाने के बाद ये जो लास्ट सीन है, प्रोफाइल फोटो है, अबाउट है, स्टेटस है, इनको सभी को आपको माई कॉन्टैक्ट पे सेट कर देना है, ठीक है। ये सेट करने के बाद आप सभी को वापस से इस एप्लीकेशन में आ जाना है, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन को जैसे ही आप अपने फोन में ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नंबर पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं यहाँ पर आप अपना पासवर्ड बना के ओके करना है। फिर आप सभी को री एंटर वही पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है, फिर आपको ओके कर देना है। अब जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने जीमेल को मतलब सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आप कोई भी जीमेल लिख सकते हैं, कोई भी गलत भी लिख दीजिएगा तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पर चलिए मैं कोई मतलब जीमेल लिख देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये झूठ मूठ का जीमेल बना के लिख दिया है। अब इसके बाद आप सभी को इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको परमिशन को ओके करके अलाउ कर देना है ताकि आपके सभी जो फोन में कॉन्टैक्ट है वो यहाँ पर आ जाए। अब यहाँ पर आप सभी को करना क्या है कि जिस भी फोन में आप जिसके पास भी अपने WhatsApp dp को दिखवाना चाहते हैं तो यहाँ पर उसके नंबर को छोड़ के और जिसके फोन से आप अपना WhatsApp dp गायब करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपली उसके नंबर पे यहाँ पर आपको इस तरीके से हाइड करके ओके कर देना, ठीक है। इस तरीके से जैसे आप हाइड करके ओके करेंगे तो यहाँ पर उसके WhatsApp से आपका जो WhatsApp dp है गायब हो जाएगा। अब कभी अगर आपको उसके WhatsApp में अपना WhatsApp dp दिखवाना होगा तो यहाँ पर आपको हिडन कॉन्टैक्ट में जाना है और यहाँ पर आपको इसे ऑन कर देना, ठीक है। इस तरीके से आपको ऑन कर देना है और जैसे आप ऑन करेंगे तो उसके WhatsApp में आपका जो WhatsApp dp है वो दिखने लगेगा। तो इस प्रकार से ये सेटिंग कर सकते हैं, जिसके WhatsApp में आप अपना WhatsApp dp दिखवाना चाहते हैं सिर्फ उसी के WhatsApp में आपका डीपी दिखाई देगा, बाकी सभी के WhatsApp से आप अपना जो WhatsApp dp है उसे गायब कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। तो काफी कमाल की सेटिंग है, काफी बढ़िया एप्लीकेशन है, यूज करके देखिए आपको काफी मजा आएगा। Thank you.